अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी पिज़्ज़ा कटलेट की recipe. बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे बॉयल किए हुए आलू ले लेने हैं। इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च डाल देनी है और अच्छी तरह से हमने इसे मैश कर लेना है। मैश करने के बाद इसे साइड पर रखेंगे। पैन में हमने थोड़ा सा ऑयल ले लेना है। अब इसके अंदर हमने बॉयल किया हुआ चिकन डाल के एक मिनट इसे पकाएंगे। इसमें अब एक चॉप की हुई प्याज डाल देंगे और हल्का सा इसे सॉफ्ट कर लेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हमने दो चम्मच के करीब टमाटो केचप डाल देना है। फिर से एक बार अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अब इसमें टमाटर डालेंगे, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे और अच्छी तरह से हमने इसे मिक्स कर लेना है। फिलिंग हमारी तैयार हो चुकी है। जो हमने आलू मैश करके रखे थे, इसमें हमने पिज़्ज़ा चीज़ लगानी है। ये चिकन की फिलिंग भरेंगे, दोबारा फिर से चीज़ लगाकर इसे हमने इस तरह बंद कर देना है। यहाँ पे हमने मैदा ले लिया है। अब अंडे में इसे डिप करेंगे और ब्रेड क्रम्स लगाकर इसे हमने फ्राई कर लेना है। तो बहुत ही मज़ेदार हमारे पिज़्ज़ा कटलेट बनकर तैयार है। तो आप भी ये recipe ज़रूर ट्राई करें।